सो हेलो दोस्तों यार, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस ईवी संडे न्यूज अपडेट्स में, जो कि इस वीडियो में काफी सारे जो शॉर्ट अपडेट्स न्यूज के बारे में बात करने वाले, काफी धमाकेदार आज का वीडियो होने वाला है। काफी सारे न्यूज एक्साइटमेंट, काफी तगड़ी तगड़ी न्यूज है। जैसे कि स्टार्ट करते हैं फर्स्ट ईवी न्यूज के बारे में। फर्स्ट यहाँ पर जो न्यूज बहुत ही बुरी खबर है, मतलब ये ओला कस्टमर के लिए, जो कि इंडियन मार्केट में 2022 में काफी सारे कस्टमर को अट्रैक्टिव कर रही थी Ola S one electric scooter की प्राइस, जो कि ninety nine thousand triple nine में जो आपको ये electric scooter एक शोरूम में देखने को मिल जाती थी। गाइज वो यहाँ पर जो ऑफर है आपको यहाँ पर क्लोज होने वाली है, जैसे कि आज ही मतलब 15 जनवरी 2023 के बाद इसकी जो प्राइस यहाँ पर जो हाइक होने वाली है, न्यू प्राइस देखने को मिलने वाली है, क्योंकि इन्होंने जो है ट्विटर पे एक ट्वीट भी डाला था, जो कि आप चेकआउट कर सकते हो स्क्रीनशॉट में। एंड अगर हम बात करें ओला एस वन प्रो की, तो ओला एस वन प्रो में ऑलरेडी डिस्काउंट भी है, बट ऑलरेडी डिस्काउंट होने के बाद भी जो है ओला एस वन प्रो की जो है इतनी डिमांड नहीं है जितनी डिमांड जो है ओला एस वन की है, क्योंकि यार ninety nine thousand triple nine में आपको इतनी अच्छी electric scooter विद आपको रेंज भी अच्छी मिल जाती है। मतलब एस वन प्रो से ज्यादा यहाँ पर जो एस वन ही चल रही है, काफी डिमांड यहाँ पर जो एस वन की चल रही है, इसलिए ओला का प्लानिंग चल रहा है कि हम यहाँ पर जो है पक्का वाला यहाँ पर जो है प्राइस इंक्रीज करने वाले है, जो कि आपको कुछ ही दिन के बाद अपडेट देखने को मिल सकता है। देखते हैं कुछ दिन के बाद जैसे अपडेट होगा तो मैं आपको यहाँ पर जो अपडेट के थ्रू बता दूंगा। बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज के बारे में गाइज, वो आती है TVS iQube ST के बारे में। तो गाइज टीवीएस का जो iQube ST है वो ऑटो एक्सपो में शोकेस हुआ था, जैसे कि आप सभी को पता होगा। लेकिन यार इतनी ज्यादा कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट, इतना ज्यादा कस्टमर का प्यार जो है टीवीएस की ब्रांड को मिला है, जैसे कि TVS iQube ST जो मॉडल है 145 किलोमीटर का रेंज देने वाला, जो है रियल रेंज देने वाला टीवीएस का फर्स्ट electric scooter है, जिसके लिए यार काफी कस्टमर रुके थे, जो कि डिलीवरी के रिगार्डिंग हो गया एंड प्राइसिंग के रिगार्डिंग हो गया। तो कस्टमर का रिक्वायरमेंट और कस्टमर का जो फीडबैक आने के बाद जो है टीवीएस ने बोला कि नेक्स्ट फाइव वीक के अराउंड आपको यहाँ पर जो है TVS iQube ST की डिलीवरी की जो डेट है वो कंफर्म मिलने वाली है और प्राइस भी ये रिवील करने वाली है कितने प्राइस तक ये देखने को मिलेगी, क्योंकि यार काफी टाइम यहाँ पर हो चुका है TVS iQube ST जो वेटिंग, मतलब काफी सारे कस्टमर ने जो रुके है, बुक भी की है, तो सब कुछ आपको जो है नेक्स्ट कुछ चार पांच वीक के अराउंड आपको देखने को मिल सकता है। बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज के बारे में गाइस, वो निकल के आती है गोगोरो की तरफ से। जी हाँ गाइस, गोगोरो की तरफ से, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि गोगोरो की जो electric scooter है वो 2023 में फाइनली इंडियन मार्केट में उतरने वाली है जून 2023 में। इनकी तरफ से जो भी कुछ तीन चार मॉडल देखने को मिलने वाले हैं वो अनवील होने वाले जून 2023 में। जो भी गोगोरो के प्रोडक्ट हो गए, जैसे कि काफी सारे प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे, जैसे कि फर्स्ट जो है मिड रेंज, हाई रेंज वगैरह, मतलब जो बी टू बी है वो सब कुछ आपको जो है गोगोरो प्रोवाइड करने वाला है। एंड जैसे ओला यहाँ पर कर रहा था उससे बेटर आपको जो है गोगोरो करने वाला है, क्योंकि यार गोगोरो के पास जो फंडिंग का कोई भी इशू नहीं है। काफी सारे कंट्रीज में जो गोगोरो काम कर चुका है। फर्स्टली जो इनका फोकस रहने वाला है स्वैप बैटरी टेक्नोलॉजी पर, जैसे कि जो फेमस है मतलब गोगोरो का जो स्वैप बैटरी टेक्नोलॉजी है वो काफी सारे कंट्रीज में चलता है, इंडिया में चलेगा और भी कई सारे कंपनी के साथ इन्होंने पार्टनरशिप भी कर चुके हैं, तो अदर ब्रांड से भी इनको यहाँ पर जो प्रमोशन भी मिलने वाला है। इसीलिए आपको जो गोगोरो की electric scooter 2023 के मिड आप बोल सकते हो, मिड तक जो अनवील वगैरह देखने को मिलेगी। एंड गाइज ये electric scooter जो गोगोरो की होने वाली है वो सेफ्टी तो गाइज होगी, बट आपको जो रेंट पर भी अवेलेबल होने वाली है, जैसे कि जैसे कि आप जो स्कूटर वगैरह ले सकते हो और बैटरी जो है रेंट पे रहने वाली है। वैसे भी कुछ आपको जो फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अवेलेबिलिटी गाइस इस electric scooter की काफी होने वाली है ज्यादातर। और गाइस स्टार्टिंग में इन्होंने जो मेटल मैन ऑटो ब्रांड के साथ इन्होंने जो पार्टनरशिप कर दी है, जो कि एक बड़ी फैक्ट्री है, जो कि थोड़े से प्रोडक्ट यहाँ पर जो प्रोडक्शन करने वाली है, बाद में इनकी जो फैक्ट्री वगैरह जो स्टार्ट होने वाली है। इसीलिए गाइस आप बोल सकते हो कि 2023 में तो यार फाइनली गोगोरो जो आने ही वाला है इंडियन मार्केट में। आपको क्या लगता है गोगोरो के बारे में कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर से जरूर बताइए। बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में, जो कि गाइस देखने को मिल जाता है simple one के बारे में। जी हाँ गाइस, simple one के बारे में एक थोड़ी सी बुरी खबर है। मतलब जैसे कि आप सभी को पता होगा कि यार simple one electric scooter है वो यार मतलब काफी अच्छा रिस्पॉन्स कस्टमर का मिल रहा था। सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड, उससे भी ज्यादा यहाँ पर जो बुकिंग मिल चुकी थी, जैसे कि आप सभी को पता ही होगा। लेकिन दोस्तों यार वो बुकिंग थी गाइस, वो उन्होंने जो है काफी कस्टमर को एक्साइटमेंट किया था। काफी सारे मीडिया वालों ने उनका टेस्ट राइड लिया था, उनका यहाँ पर जो फीडबैक लिया था, पूरा यहाँ पर जो शेयर किया था। उसके बाद यहाँ पर जो काफी सारे कस्टमर बहुत हैप्पी हो गए कि यार हम इसको लेंगे ही लेंगे, क्योंकि यार रेंज अच्छी है, लुक अच्छा है। अराउंडली एक साल तो हो चुका है, बट काफी सारे कस्टमर ने जो है बुकिंग कैंसिल की है बाद में। लेकिन उसके बाद सीन कुछ ऐसा होता है कि यार इन्होंने बोला कि हम जो है फैक्ट्री स्टार्ट करने वाली है 19 जनवरी 2023 में। तो यार थोड़ी एक्साइटमेंट और भी बढ़ गई, जैसे कि मेरी भी बढ़ गई थी। लेकिन वहां पर अपडेट निकल के आया कि कोई भी कस्टमर इस इवेंट में नहीं आ सकता, सिर्फ और सिर्फ आएंगे तो वो मीडिया वाले ही आएंगे, बट वो भी बड़े बड़े मीडिया वाले। जैसे कि काफी सारे फ्रेंड्स बोलते हैं कि यार तुम simple one का पैसा लेकर बोल रहे हो, तो गाइज वैसा कुछ नहीं है। मेरे को भी गाइज यहाँ पर जो इवेंट का कुछ भी आप यार ईमेल वगैरह देखने को नहीं मिला है, तो पैसों की बात तो यार गाइज यहाँ पर आती ही नहीं। वैसे तो आप सभी को पता होगा कि यार 19 जनवरी 2023 में इनकी फैक्ट्री स्टार्ट होने वाली है, फैक्ट्री का स्टार्ट होने वाली है, बट जितने आपको जो स्कूटर देखने को मिलेंगे वो बेंगलोर में ही मिलने वाले हैं। जी हाँ गाइस, बेंगलोर में ही डिलीवर्ड हो गए, बट वो लिमिटेड ही हो गए। जैसे उन्होंने 19 जनवरी को यहाँ पर बोला फैक्ट्री स्टार्ट करेंगे, तो यार ऐसे ही नहीं कि फैक्ट्री स्टार्ट करी दो तीन महीने यहाँ पर जो पूरे चला दी, पूरा यहाँ पर जो प्रोडक्शन वगैरह रेडी किया और काफी सारे कस्टमर को डिलीवर्ड करने लगे। गाइस वैसा नहीं होने वाला है, मेनली इसकी डिलीवरी डिले होने ही वाली है, आप लिख के रख दो गाइस, क्योंकि यार इनका यहाँ पर जो प्लानिंग है कि मीडिया वालों को बुलाएंगे, पूरा यहाँ पर जो प्रोडक्ट यहाँ पर उनका शोकेस होगा, न्यू क्या चेंजेस वगैरह की है वो बताएंगे, लुक यहाँ पर कैसा होने वाला है फाइनल उसके बारे में बताएंगे। काफी सारे मीडिया वाले आएंगे एंड काफी कस्टमर जो घर पर है वो सभी जो है स्कूटर को देख सकते हैं। फीडबैक अच्छा आएगा तो यार थोड़ा और भी वेट कर सकते हैं, इसलिए उन्होंने ऐसा प्लानिंग किया है। And day by day guys इनकी डिलीवरी डिले होने वाली है। और गाइज आपको क्या लगता है simple one के इस डिलीवरी के बारे में, क्या कंफर्म तो ये आपको यहाँ पर जो इन्होंने बताया उसके अराउंड देखने को मिल सकती है या कितनी लेट हो सकती है, कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर से जरूर बताइए। बात करते हैं नेक्स्ट ev news update के बारे में गाइज, वो आपको देखने को मिल जाती है एम्पेयर की तरफ से। एम्पेयर इन्होंने काफी प्रोडक्शन यहाँ पर शोकेस किए एट एक्सपो में, बट इनका मेनली जो प्राइमस electric scooter है वो यार काफी चर्चे में चल रहा है, क्योंकि इस electric scooter में बैटरी जो गाइस एलएफपी बैटरी यूज की है और इंडिया में मेनली जो है काफी ऐसी कंपनी के है, कम कंपनी ऐसी है जिन्होंने जो है एल बैटरी यूज की है, क्योंकि यार एनएमसी यूज कर रहे हैं, एनएमसी में थोड़ा पावर ज्यादा होता है ऐसा बोला जाता है, बट जो एल वगैरह है उसकी लाइफ ज्यादा होती है, बट एनएमसी में काफी दिक्कत भी आती है, एल में इतनी दिक्कत नहीं आती। बैटरी साइकिल जो होते हैं वो ज्यादा होते हैं एल में। और मेनली जो एम्पेयर की प्रीमियस electric scooter है उसमें जो सेवेंटी सेवन के एमपीएच का स्पीड विथ आपको फोर किलोवाट की मोटर देखने को मिल जाती है। एंड मेनली जो पॉइंट है हाईलाइट अंडर वन लाख तक आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि यार एम्पेयर की जो electric scooter होती है वो बजट फ्रेंडली होती है, अराउंडली बोल सकते हो वन लाख के अराउंड ही होगी, मतलब ऊपर इतना नहीं देखने को मिलेगा। तो अगर आपका प्लानिंग है कि बजट electric scooter लेना, अच्छा खासा लुक हो, तो एम्पेयर की तरफ आप जा सकते हो। प्राइमस electric scooter जो है नेक्स्ट एक दो महीने का अराउंड इसका जो है प्राइसिंग वगैरह रिवील होगा एंड जल्दी ये शोरूम में भी देखने को मिल सकती है। सो गाइज ये तो कुछ आज की ev news के बारे में अपडेट, शॉर्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो आपने यहाँ तक देख लिया होगा तो प्लीज हमारे इस मेहनत को जो एक लाइक की तरह लाइक कीजिए, कमेंट करिए आपको आज का वीडियो कैसा लगा, क्योंकि यार आपके कमेंट से रिस्पॉन्स से हमें जो है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट मिलता है, अंदर से काफी मोटिवेट आता है। अगर अंदर से मोटिवेट अच्छा आएगा तो आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आ पाएंगे।